नमस्कार, Safe india में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। बहुत खुशी की बात है कि आज जो है meri pehchan करके एक government portal लॉन्च हुआ है और उसका आईडी जो है बिल्कुल फ्री में मिल रहा है। ये एक पॉजिटिव बात है हम लोगों के लिए, सीएसपी चालकों के लिए। और देखिए, सबसे बड़ी बात कि इसमें रजिस्ट्रेशन करना बिल्कुल फ्री है। कोई भी आपसे बोलता है कि इसमें आपको कुछ पैसे पे करना पड़ेगा तो बिल्कुल ही वो झूठ है। इस सब के चक्कर में ना पड़िए। मैं आपको इसी वीडियो में खुद बताऊंगा कि आप रजिस्टर रजिस्ट्रेशन जो है कैसे कीजिएगा फ्री में, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको user ID hand to hand भी मिल जाएगा। और इसमें सारी जितनी भी सारी सुविधाएं हैं हम वीडियो में डिस्कस करेंगे अपने कंप्यूटर के माध्यम से। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो meri pehchan dot G O V dot in करके ये जो वेबसाइट है, ये जो पोर्टल लॉन्च किया गया है भारत सरकार द्वारा, उसमें आपको बहुत सारी सुविधाएं दी गई हैं। जैसे कि आप किसी भी साइट, कोई भी गवर्नमेंट साइट, चाहे वो राज्य सरकार द्वारा द्वारा जो सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं वो उसका साइट हो, या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा सर्विसेज जो है प्रोवाइड की जा रही हैं उसके बारे में हो, उसका साइट हो, तो वो सारी साइट जो है यहाँ पे आपको मेंशन दिखेंगी, ठीक है। और दूसरी बात आपको बता दें कि जैसे ही आप आ, आ, इस पर लॉगिन करते हैं तो लॉगिन करते समय आपको सारी साइट का वहाँ पे पूरा फॉर्मेट जो है वहाँ पे मिल जाएगा। आप उसको क्लिक कीजिए, वहाँ पे जाइए, जिस साइट पे आपको काम है वहीं पे जाइए आप। इससे क्या होगा कि फ्रॉड साइट से आप, फ्रॉड वेबसाइट से आप बचे रहेंगे। आपको मैं बता दूं कि मान लीजिए आप जो भी ये आवास योजना के तहत घर अप्लाई होता है, गरीबों के लिए घर सरकार के द्वारा जो मिलता है, तो वो उसके बारे में आप सर्च कीजिएगा आप फ्री आवास योजना के लिए, तो गवर्नमेंट साइट तो छोड़ दीजिए, कितने सारे फेक साइट वहाँ पे आपको गूगल पे मिल जाएंगे। तो उस केस में आप इस आ, meri pehchan यूज़र आईडी को लॉगिन करते हैं तो वहाँ पे आपको पूरे सुरक्षित वेबसाइट यहाँ पे दिखेंगे। तो चलिए हम लोग पहले जान लेते हैं इसमें रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और यूज़र आईडी हमें कैसे प्राप्त होगा।
तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले क्रोम हम लोग खोल लेते हैं। उसके बाद से यहाँ पे आप लोग सर्च कर कर लीजिएगा यहाँ पे आ, मेरा पहचान, ठीक है। तो meri pehchan सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे आ जाएगा गवर्नमेंट का साइट जो है meri pehchan dot G O V dot in. फिर लॉगिन पे क्लिक कर लीजिए आप। लॉगिन पे जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, आप तीन तरीके से इसको लॉगिन कर सकते हैं। यदि यदि आपके पास डिजी लॉकर का अकाउंट है उससे, या फिर ये ई प्रमाण से, या फिर जन प्रमाण से, जन पहचान से। चलिए हम लोग के पास कोई नहीं है तो रजिस्टर पे क्लिक करते हैं। जैसे रजिस्टर पे क्लिक कीजिएगा, आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पे आपको जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। उसके बाद से आपको यहाँ पे अपना जो भी ओटीपी आएगा मोबाइल पे उसको यहाँ पे फुलफ़िल कर देना है। फिर वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना है। तो मेरे पास जो ओटीपी आया है उसको मैं इसमें जो है डाल देता हूँ और फिर मैं वेरीफाई पे क्लिक करता हूँ।
उसके बाद से आपको यहाँ पे अपना पूरा नाम डालना है, जो भी आपका नाम है, मेरा नाम है मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ, जैसे चंद्रकांत कुमार यादव। उसके बाद से आपको यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ भरना है। ध्यान दीजिए, पहले दिन भरना है, फिर महीना, फिर साल, ठीक है। तो यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ पहले फिल कर दीजिए। तो जो है मेरा, मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ। फिर सेलेक्ट जेंडर, यहाँ पे आपका जेंडर सेलेक्ट कर लीजिए, जो मेल या फीमेल जो भी हैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद से एक यूज़र नेम क्रिएट कीजिएगा। यूज़र नेम ऐसा होना चाहिए जो किसी का ना हो और मल्टी कैरेक्टर मिला के होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि मैंने डाला यहाँ पे C H one two three और एट द रेट, ठीक है, मेरा यूज़र नेम। अगर ये अवेलेबल होगा तो यूज़र नेम जो है ये मेरा क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद छः अंकों का पिन डालना है, जो भी आप डालना चाहें नंबर में डाल सकते हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो यहाँ पे फिर उसी पिन को कंफर्म डालना है और उसके बाद से आपको यहाँ पे I agree करके और यहाँ पे जो आपको वेरीफाई है उस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे क्लिक कीजिए, देखिए यूज़र नेम ऑलरेडी एग्जिस्ट, यानी कि मेरा जो user name C H one two three at the rate डाले थे वो गलत है, मतलब कि वो ऑलरेडी बन चुका है। तो मैं यहाँ पे अपना यूज़र नेम जो है पहले दूसरा डाल लेता हूँ, फिर वेरीफाई पे क्लिक करूँगा, दोबारा से पिन डालना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे मैं अपना यूज़र नेम रख लेता हूँ, मुझे जो भी रखना है, जो किसी का ना हो ऐसा यूज़र नेम रखिए और आपको भी याद रहे फ्यूचर में, ठीक है। उसके बाद से फिर से अपना पिन फिलअप करना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग का यूज़र नेम गलत हो गया था, तो पिन फिर से बना लीजिए। यहाँ पे छः अंकों का पिन डाल लीजिए, जो भी है आपका one two three four five six, इसी मतलब अंक में जैसे वन टू टेन के बीच में आपका होना चाहिए, ठीक है। पिन छः डिजिट का कंफर्म डालने के बाद यहाँ पे आप वेरीफाई कर लीजिए। यहाँ पे सक्सेसफुली जो है डिजी लॉकर में ये ई पह, meri pehchan में रजिस्टर हो गया है। अपना यहाँ पे आधार नंबर डाल के कंटिन्यू कीजिएगा तो आपका आईडी जो है लॉगिन हो जाएगा, रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा meri pehchan गवर्नमेंट साइट पे, ठीक है। तो आपका यूज़र नेम और वो जो पिन डाले थे वो याद रखिएगा, हमेशा काम आएगा। आधार नंबर डालने के बाद कंटिन्यू कीजिएगा तो देखिए मेरा बता रहा है कि ऑलरेडी रजिस्टर विद डिजी लॉकर, ठीक है। तो अब कुछ नहीं करना है, आप जाके वहाँ से लॉगिन कर सकते हैं आप, या फिर आप पेज को रिफ्रेश कीजिएगा तो क्या होगा कि आपका रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा आपको meri pehchan गवर्नमेंट साइट पे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। जैसे पेज को रिफ्रेश करेंगे, ये देखिए पूरी meri pehchan करके जो है वेबसाइट जो है खुल गया है, गवर्नमेंट का साइट है। इसमें आप सर्विस देख लीजिए, इतना लाजवाब ये पोर्टल भारत सरकार द्वारा द्वारा जो है लॉन्च किया गया है। इसमें एक सौ एक सर्विस है, मतलब अनगिनत सर्विस है, अनगिनत वेबसाइट है इसमें आप देख सकते हैं। पूरी प्योर वेरीफाइड वेबसाइट है, जो भी आपको काम करना है बिहार से हो, यूपी से हो, दिल्ली से हो, जहाँ से हो, जिस स्टेट से हो, सबका काम इसमें प्रोवाइड किया जा रहा है, ठीक है। तो आप, मुझे लगता है आप इसको सक्सेसफुली जान गए होंगे।
उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Safe india के साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।